दोस्तों नमस्कार, प्रणाम, अभिवादन स्वीकार करें। शुरू करते हैं आज की बड़ी खबरें। छत्तीसगढ़ जन-संपर्क, सभी जिलों को कोरोना वैक्सीन का वितरण शुरू, आज से लगेगा प्रदेश में टीका। वहीं धान खरीदी में किसानों को अब तक बारह हजार दो सौ बारह करोड़ रुपए का हुआ है ऑनलाइन भुगतान। तो जानते हैं पूरी खबरें विस्तार से। यदि आपको खबरें पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर करिएगा और इसी प्रकार की खबरों के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें तथा नेक्स्ट वीडियो के लिए बेल आइकन पर क्लिक कर दें ताकि अगला वीडियो आपको शीघ्रता से मिले। जानकारी पूरी पाने के लिए वीडियो अंत तक जरूर देखिएगा। छत्तीसगढ़ जन-संपर्क है, प्रदेश की राजधानी रायपुर से खबर है। प्रदेश के सत्रह लाख सतहत्तर हजार किसानों से आज तक तिहत्तर दशमलव पाँच छः लाख मीट्रिक टन धान की खरीदी हो चुकी है। पंजीकृत किसानों में से अब तक बयासी फीसदी किसान बेच चुके हैं अपना धान। पूरे देश में सबसे ज़्यादा कीमत धान की छत्तीसगढ़ में है और छत्तीसगढ़ में समर्थन मूल्य पर धान का रेट पच्चीस सौ रुपये प्रति क्विंटल है। किसानों को अब तक बारह हजार दो सौ बारह करोड़ रुपए का ऑनलाइन भुगतान कर दिया है सरकार ने। उपार्जन केंद्रों से गत वर्ष की तुलना में इक्यावन प्रतिशत अधिक धान का उठाव हुआ है, अर्थात प्रदेश में इस वर्ष धान की खरीदी ज़्यादा हो रही है और इसके लिए केंद्र भी ज़्यादा बनाए गए हैं और बोनी का रकबा भी बढ़ा है। खरीफ विपणन वर्ष दो हज़ार बीस इक्कीस में कुल पंजीकृत इक्कीस लाख अड़तालीस हजार किसानों में से अब तक सत्रह लाख सतहत्तर हजार किसानों से तिहत्तर लाख छप्पन हजार मीट्रिक टन धान की खरीदी हो चुकी है। इसका मतलब समर्थन मूल्य पर खरीदी के लिए इक्कीस लाख अड़तालीस हजार किसानों ने पंजीयन कराया था, जिसमें सत्रह लाख सतहत्तर हजार किसानों ने अब तक धान बेची है। बाकी अभी कुछ किसान बाकी हैं, वे भी अपना धान जल्दी से जल्दी समर्थन मूल्य पर बेचें ताकि उनको भी धान खरीदी का लाभ हो सके। गत वर्ष इसी अवधि में दस लाख चालीस हजार किसानों से बयालीस लाख छियासी हजार मीट्रिक टन धान की खरीदी हुई थी, लेकिन इस वर्ष ज़्यादा है। कोरोना संक्रमण के बावजूद भी इस वर्ष ज़्यादा से ज़्यादा धान बिक रही है, ज़्यादा से ज़्यादा धान किसानों ने समर्थन मूल्य पर बेची है। इस प्रकार गत वर्ष की तुलना में इस वर्ष अब तक इकहत्तर प्रतिशत ज़्यादा किसान अपना धान बेच चुके हैं और इकहत्तर प्रतिशत अधिक धान की खरीदी भी हो चुकी है। राज्य सरकार द्वारा धान खरीदी हेतु निर्धारित अंतिम तिथि तक शेष किसानों से धान उपार्जन की प्रक्रिया जारी रहेगी, इसलिए अभी भी आपके पास समय है। यदि आपकी गहानी नहीं हुई है तो जल्दी से जल्दी गहानी करके समर्थन मूल्य पर धान बेचने के लिए अपने मंडियों में ले जाएं। धान बेचने वाले किसानों को विक्रय किए गए धान के एवज में अब तक बारह हजार दो सौ बारह करोड़ रुपए से अधिक की राशि का भुगतान सरकार द्वारा किया जा चुका है। तो बहुत अच्छी बात है, गुड न्यूज है किसानों के लिए, क्योंकि कई राज्यों में मैंने अभी तक देखा है कि अभी तक ऑनलाइन भुगतान नहीं हुआ है। वहां कहा जा रहा है कि जब तक मंडियों से गोदामों तक धान की खेप नहीं जाती तब तक किसानों को ऑनलाइन भुगतान नहीं किया जाएगा। लेकिन छत्तीसगढ़ में राज्य सरकार ने अभी तक बारह हजार दो सौ बारह करोड़ रुपए का ऑनलाइन भुगतान कर दिया है किसानों को। बहुत अच्छी बात है, गुड न्यूज है किसानों के लिए।
राज्य के धान उपार्जन केंद्रों से अब तक कुल उनतीस लाख छप्पन हजार मीट्रिक टन धान का उठाव कर लिया गया है। इसमें मिलरों द्वारा बीस लाख छियासी हजार मीट्रिक टन एवं टीओ द्वारा संग्रहण केंद्रों में आठ लाख उनासी हजार मीट्रिक टन धान का उठाव शामिल है, जबकि पिछले वर्ष इस समय तक उन्नीस लाख छप्पन हजार मीट्रिक टन धान का उठाव डीओ और टीओ के माध्यम से किया गया था। इस प्रकार इस वर्ष गत वर्ष की तुलना में दस लाख मीट्रिक टन ज्यादा धान का उठाव किया जा चुका है, जो गत वर्ष के कुल उठाव की तुलना में इक्यावन प्रतिशत अधिक है। तो अच्छी बात है, इस प्रकार से धान का उठाव हो रहा है और किसानों को उसका ऑनलाइन भुगतान भी हो गया है। जो भी अभी बचे हुए किसान हैं वे भी जल्दी से जल्दी अपना धान समर्थन मूल्य पर बेचें और ऑनलाइन भुगतान का लाभ उठाएं। वहीं अगली जानकारी है, छत्तीसगढ़ को मिली है कोरोना वैक्सीन, जिलों को वितरण का काम शुरू हो गया है वैक्सीन का। छत्तीसगढ़ में कोरोना वैक्सीन की पहली खेप आज पहुंच गई है। 16 जनवरी से वैक्सीनेशन का कार्य शुरू हो जाएगा प्रदेश में। राज्य वैक्सीन भंडार से जिलों को टीका का वितरण भी शुरू कर दिया गया है। राज्य टीकाकरण अधिकारी डॉक्टर अमर सिंह ठाकुर ने बताया कि सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया द्वारा निर्मित कोविशील्ड के तीन लाख तेईस हजार टीके प्रदेश को मिले हैं। रायपुर, दुर्ग और बिलासपुर संभाग के जिलों को इनका वितरण आज ही शुरू कर दिया गया है। बस्तर और सरगुजा संभाग के जिलों में 14 जनवरी को ही ये टीके भेजे जा चुके हैं। स्वास्थ्य क्षेत्र से जुड़े कार्मिकों और फ्रंटलाइन वर्कर्स को ये टीके लगाए जाएंगे, उसके बाद आमजन को ये टीके लगेंगे। स्वास्थ्य विभाग द्वारा प्रोटोकॉल के अनुसार प्रदेश के सभी जिलों में इन टीकों के परिवहन एवं भंडारण की पुख्ता व्यवस्था की गई है। सभी जिलों में टीकाकरण के लिए मॉक ड्रिल और आपात स्थिति से निपटने का पूर्वाभ्यास भी किया जा चुका है। राज्य वैक्सीन भंडार से जिलों तक वैक्सीन भेजने के लिए इंसुलेटेड वैक्सीन वैन की व्यवस्था भी की गई है, जिससे वैक्सीन ट्रांसपोर्ट में कोई दिक्कत न हो। इसके लिए एक राज्य स्तरीय, तीन क्षेत्रीय स्तरीय और सत्ताईस जिला स्तरीय कोल्ड चेन पॉइंट्स बनाए गए हैं प्रदेश में। प्रदेश में टीकों के सुरक्षित भंडारण व परिवहन के लिए अभी 630 क्रियाशील कोल्ड चेन पॉइंट एवं पचासी हजार लीटर से अधिक कोल्ड चेन स्पेस उपलब्ध हैं। इनके साथ ही इक्यासी अतिरिक्त कोल्ड चेन पॉइंट भी स्थापित किए गए हैं प्रदेश में। वैक्सीन के परिवहन के लिए 1311 कोल्ड बॉक्स उपलब्ध हैं प्रदेश में। सिरिंज, नीडल एवं अन्य सामग्रियों के भंडारण के लिए प्रदेश भर में 360 ड्राई स्टोरेज भी बनाए गए हैं, ताकि वैक्सीनेशन का कार्य पूरी सुगमता से हो सके। प्रदेश में वैक्सीन लॉन्च के लिए निन्यानवे स्थल चिन्हांकित किए गए हैं, जहां कुल दो लाख सड़सठ हजार तीन सौ निन्यानवे हेल्थ केयर वर्करों, राज्य व केंद्रीय कर्मचारियों तथा सशस्त्र बलों को टीके लगाए जाएंगे। इन सब की जानकारी कोविन पोर्टल पर एंट्री की गई है, जो सरकार द्वारा बनाया गया है कोविन पोर्टल। टीकाकरण के लिए सात हजार एक सौ सोलह टीकाकरण कर्मियों को चिन्हांकित कर इसका प्रशिक्षण दिया गया है। सभी 28 जिलों में तिरासी स्थानों पर कोविड नाइन्टीन टीकाकरण का पूर्वाभ्यास किया जा चुका है। तो इस प्रकार से पूरी व्यवस्था है कोविड वैक्सीनेशन को लेकर के सरकार पूरी तरह से सतर्क है, तैयारी में जुट गई है। 16 जनवरी अर्थात आज से टीकाकरण प्रदेश में शुरू हो जाएगा। सबसे पहले स्वास्थ्य कर्मियों को टीका लगाया जाएगा, उसके बाद अगली खेप में आमजन को लगाया जाएगा। तो इस प्रकार से जानकारियां थी। टीकाकरण के बाद किसी भी तरह की प्रतिकूल घटना या आपात स्थिति के प्रबंधन के लिए राज्य स्तर से लेकर टीकाकरण स्थलों पर एईएफआई प्रबंधन प्रणाली को सुदृढ़ किया गया है। सभी टीकाकरण केंद्रों को नज़दीकी एएफआई प्रबंधन प्रणाली जैसे मेडिकल कॉलेज, जिला अस्पताल या सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र से जोड़ा गया है, ताकि किसी भी प्रकार की प्रतिकूल घटना होती है तो जल्द से जल्द अलर्ट किया जाए और उसमें सुधार किया जाए। इस प्रकार से जानकारियां थी। यदि आपको जानकारियां पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक जरूर करिएगा और इसी प्रकार की खबरों के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें तथा नेक्स्ट वीडियो के लिए बेल आइकन पर क्लिक कर दें ताकि अगला वीडियो आपको शीघ्रता से मिले। इसी प्रकार की खबरें आप वेबसाइट पर भी देख सकते हैं। वेबसाइट है Kisan khabar डॉट इन, तो जरूर देखिएगा, वीडियो को पूरा देखिएगा। यदि आपने वीडियो पूरा देखा है तो उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में शेयर करें ताकि वे भी जानकारियों से अपडेट रहें और जानकारियों का लाभ ले सकें। तो आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं सर अगले वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।